नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत। मैं आपका दोस्त विवेक गोगना हाजिर हूं आज एक बार फिर से astrology से रिलेटेड ही चर्चा करने के लिए। और आज की जो चर्चा रहने वाली है वो कृष्णा मूर्ति पद्धति के ऊपर होने वाली है। और ये एक केस स्टडी है। और केस स्टडी क्या है कि change of job. 3 अप्रैल 2020 को एक हमारे दोस्त हैं जो हमें फॉलो करते हैं, उन्होंने मैसेज किया कि वो एक दवा कंपनी में पिछले 2 साल से काम कर रहे हैं, लेकिन उनकी योग्यता के अनुसार उन्हें प्रमोशन नहीं मिली या किसी अच्छे पद की प्राप्ति नहीं हुई। अब वो पिछले 2 महीने से एक नई जॉब जो है सर्च कर रहे थे, लेकिन उन्होंने कहा कि काफी कोशिश करने के बाद भी भाग्य ने उनका साथ नहीं दिया। तो यही उनकी क्वेरी थी कि जॉब चल रही है लेकिन मैं इस जॉब को बदलना चाहता हूं। इसके लिए उन्होंने हमें अपनी बर्थ डिटेल जो थी वो भेज दी, प्रोवाइड करवाई उन्होंने, और कहा कि आप देखिए, लेकिन इसे कृष्णा मूर्ति पद्धति के हिसाब से भी आप अपना एनालिसिस दीजिए। तो चलिए सबसे पहले स्क्रीन शेयर करते हैं आप दोस्तों के साथ। ये रहा चार्ट उनका, 30 मई 1986 इनका बर्थ है और ये उनका बर्थ समय है दिया हुआ। और लगन आप देख ही रहे हैं कि सिंह लगन बना और स्टार जो है वो वीनस है यहाँ पर, और मून देखिए राहु के नक्षत्र पर है, शतभिषा। अब दोस्तों क्वेरी ये है कि नेटिव ऑलरेडी जॉब में है और वो इस जॉब को बदल के दूसरी जॉब को पकड़ना चाहते हैं। अब ये हमारे पास बर्थ डिटेल है, होरारी चार्ट नहीं है। यदि होरारी चार्ट होता तो हम 6 10 इन कस्पल सबलॉर्ड को भी एनालिसिस करते, लेकिन यहाँ पर क्योंकि बर्थ डिटेल है, जॉब में ऑलरेडी नेटिव है, तो सीधा हम डीबीए दशा भुक्ति अंतर पकड़ेंगे। सेकंड बैंक बैलेंस का होता है, जो भी हम कर्म करते हैं उसके जो भी हमें मेहनताना मिलता है वो हमारे बैंक अकाउंट में जाता है।
सिक्स हमारी वो जॉब का भाव है, वो टेंथ हमारे कर्म का जो भी करते हैं और उससे होने वाला जो गेन है वो इलेवेंथ भाव है। कंटिन्यू जॉब में रहने के लिए जो है या नई जॉब पकड़ने के लिए इन भावों का जो है दशा भुक्ति अंतर में आना लाजमी है। अब यहाँ पर नेटिव ऑलरेडी जॉब में है और वो इस जॉब को छोड़ना चाहते हैं, और जॉब को छोड़ना चाहते हैं तो जो ये भाव है सेकंड सिक्स टेन एंड इलेवन, इनसे जो ट्वेल्व भाव होंगे वो कंटिन्यू जॉब को नेगेट करेंगे, उसे मना करेंगे। फर्स्ट भाव जो होता है, जिसे हम इस भाव को हम लगन कहते हैं, ये सेकंड भाव से ट्वेल्व बनता है। जब ये भाव एक्टिवेट हो जाता है दशा भुक्ति यंत्र में या गोचर में, तो जो हमारा बैंक बैलेंस है वो रुक जाता है, बढ़ता नहीं वो। फिफ्थ भाव, जिसे वैदिक astrology में सबसे अच्छा भाव भी माना जाता है, लेकिन ये भाव जो है सिक्स भाव से ट्वेल्व होने की वजह से इस भाव को नेगेट करता है जॉब को। यदि नेटिव जॉब में है और ये भाव एक्टिवेट हो जाए, अकेला नहीं, नाइन के साथ, एट के साथ या ट्वेल्व के साथ, बंदे की जॉब चली जाती है। यहाँ पर नाइन्थ भाव, जिसे हम वैदिक astrology में भाग्य भाव कहते हैं कि भाग्य का रतन पहन लीजिए, बिना जाने बिना समझे, ये भाव टेंथ भाव को नेगेट करता है, आपके कर्म को रोकता है। जब ये फिफ्थ और नाइन्थ भाव जो कि धर्म त्रिकोण के भाव है ये एक्टिवेट हो जाता है तो बंदा क्या करता है, कुछ नहीं करता, वो सुबह उठता है, मंदिर जाता है, जो भी पूजा पाठ करना होता करता है बारह बजे तक, उसके बाद आके वो कर फिर सो जाता है। क्योंकि ये भाव कर्म के भाव नहीं है, ये धर्म त्रिकोण के भाव है। ट्वेल्व भाव ये लॉस का भाव है। एट भाव ये परेशानियों का, जीवन में आने वाली रुकावटों का, बनते कामों का बिगड़ जाना, ये सब ये चीजें एट भाव दिखाता है। और ये मोक्ष त्रिकोण के जो तीन भाव है उनमें से दो भाव ये बनते हैं, फोर और एट, सॉरी एट और ट्वेल्व। फोर एट ट्वेल्व मोक्ष के भाव है, और इन तीनों में एट और जो ट्वेल्व है ये जैसे मैंने कहा कि मोक्ष त्रिकोण के जो तीन भाव है उनमें से दो भाव ये हैं। तो कहने का मतलब जो धर्म त्रिकोण है फर्स्ट फिफ्थ नाइन्थ और साथ में मोक्ष त्रिकोण के दो भाव एट और ट्वेल्व, ये जब एक्टिवेट होते हैं दशा में, भुक्ति में, अंतर में, या जो भी दशा भुक्ति अंतर चले आप लोगों को, यदि वो ऐसे नक्षत्र पर गोचर करेंगे या उप नक्षत्र पर गोचर करेंगे जो ये इन भाव एक्टिवेट होंगे तो आपकी चलती हुई जॉब जो है वो खत्म हो जाएगी। या आपको बोल दिया जाएगा भाई रिजाइन डाल दो, या फिर बंदा खुद अपना रिजाइन डाल देगा। तो कहने का मतलब कि यहां पर अब नेटिव ऑलरेडी जॉब में है, job change करना चाहता है, जॉब बदलना चाहता है, पहली जॉब छोड़ना चाहता है, दूसरी जॉब पकड़ना चाहता है। तो दशा भुक्ति अंतर में इन सभी भावों का एक्टिवेट होना लाजमी है, तभी जातक की जो इच्छा है, उसकी जो डिजायर है वो फुलफिल होगी, अदरवाइज नहीं होगी, जॉब नहीं जाएगी उसकी।
तीन अप्रैल 2020 को ये क्वेरी लगवाई उन्होंने। उस समय इनको शनि की दशा चल रही थी, वीनस का ही भुक्ति और वीनस का ही अंतरा चल रहा था, जो कि 23 जून 2020 तक चलने वाला था। सबसे पहले हम शनि महाराज को पकड़ लेते हैं। इस चार्ट में यदि हम देखेंगे, शनि जो है वो अपने ही नक्षत्र पर है, इसका मतलब वो अनटेनेंटेड है। वो भाव चलित में जहां है, जिन भावों की ओनरशिप है उसका रिजल्ट तो वो देगा ही देगा। इसके अलावा अनटेनेंटेड जो प्लेनेट होता है वो कस्पल पोजीशन में जिन भावों का कस्पल सब लॉर्ड बन जाए, यदि यहाँ नहीं बनता तो कस्पल स्टार लॉर्ड बन जाए, उन भावों का भी स्ट्रांगली रिजल्ट देगा। सैटर्न अपने ही नक्षत्र पर है और भाव चलित में देखिए सैटर्न थर्ड भाव में है, हिम्मत का, प्रयासों का, इन सब जो भाव है ये थर्ड भाव होता है। तो यहाँ पर वो उनकी जो है प्लेसमेंट है यहाँ पे सिक्स सेवन के उसकी ओनरशिप है उसके पास, लेकिन ये भाव दोनों वीक है क्योंकि सिक्स में मून है, मतलब वीक इन द सेंस कि वो डी लेवल से बोल सकते हैं हम लोग। इसलिए मैं ज्यादातर जो वीक भाव होते हैं उनको थोड़ा सा साइड कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैं थर्ड भाव को ही लूंगा सैटर्न के, और साथ में लूंगा कस्पल पोजीशन, वो किन भावों का कस्पल सब लॉर्ड बना या स्टार लॉर्ड बना। तो यहाँ पर यदि देखेंगे तो यहाँ पर सिक्स का भी बन रहा है और टेंथ भाव का भी कस्पल सब लॉर्ड बन रहा है। तो जो सैटर्न है वो has a planet has a star, six और हमें टेंथ भाव दर्शा रहा है, साथ में थर्ड भाव भी आ रहा है। थर्ड भाव होता है जो प्रेजेंट हमारा स्टे है उससे दूर जाना, क्योंकि फोर से ट्वेल्व बनता है, और थर्ड भाव <clears throat> प्रयासों का भी होता है। अब यहाँ पर सैटर्न जो है वो मार्स के सब पर चला गया। अब यदि ध्यान से देखें प्लेनेटरी पोजीशन में ये स्टार लॉर्ड वाली लाइन है, तो यहाँ पर मार्स आपको दिखाई देगा, यहाँ पर भी दिखाई देगा, यहाँ भी दिखाई देगा। मतलब मार्स के स्टार पर केतु भी है और मार्स के स्टार पर मरकरी भी है। मार्स अपना रिजल्ट नहीं दे पाएगा, तो मार्स का आगे स्टार पकड़ेंगे। स्टार पकड़ा तो मार्स सन के स्टार पर है, स्टार ऑफ सब सन है। सन देखिए, सन यदि देखेंगे यहाँ पर वो राशि चार्ट में तो टेंथ भाव में है, लेकिन भाव चलित में वो नाइन्थ में चला गया है। अब नाइन्थ भाव जो है टेंथ भाव से ट्वेल्व बनता है, तो कर्म को वो नेगेट कर रहा है। सन लगन लॉर्ड भी है, तो फर्स्ट भाव जो कि सेकंड को नेगेट कर रहा है, और इसके ऊपर सन जो है वो मरकरी के साथ है, लेकिन डिग्री के लिए यदि देखें सन चौदह डिग्री का और मरकरी जो है तेरह डिग्री का है, तेईस डिग्री का है, तो युति इनकी आपस में नहीं बनती डिग्री के लिए, तो मरकरी को हम नहीं लेंगे। एस्पेक्ट किसी का इसके ऊपर नहीं आ रहा, सिर्फ और सिर्फ सैटर्न का आ रहा है, जो कि सिक्स और टेंथ भाव का कस्पल सब लॉर्ड बना, और साथ में सूर्य जो है वो लगन लॉर्ड और नाइन्थ का कस्पल आ, उसकी ओनरशिप है वहां पे। मतलब दो बुरे भाव जॉब छोड़ने के आ रहे हैं, फर्स्ट और नाइन्थ, और दो अच्छे भाव सिक्स और टेन भी आ रहे हैं, जॉब भी वो दर्शा रहे हैं शनि। तो इसका मतलब शनि की दशा में जो जातक की इच्छा है अपने जॉब बदलने की, change of job की, वो उनकी पूरी होती दिखाई दे रहे हैं। अब वीनस को पकड़ लीजिए। वीनस देखिए प्लेनेटरी पोजीशन में राहु के स्टार पर अपने ही सब पर है। और वीनस को पहले यहाँ पर देख लीजिए तो वीनस यहाँ पे स्टार लॉर्ड वाली लाइन में आपको नहीं दिखाई देगा। इसका मतलब कि <clears throat> वीनस भी इस चार्ट में जो है दोस्तों वो अनटेनेंटेड है। वीनस यहाँ पर देख लेते हैं, टेंथ भाव में उसकी ओनरशिप है, थर्ड और भाव की टेंथ भाव में उसकी ऑक्यूपेंसी है, थर्ड भाव की ओनरशिप उसके पास है। थर्ड भाव वीक है, लेकिन टेंथ भाव काफी मजबूत है, वहां उसकी अपनी ही राशि में है वो। और यहाँ पर देखेंगे तो वीनस जो है वो इलेवेंथ में है, लेकिन भाव चलित में वो टेंथ भाव में आ गया, तो टेंथ भाव को वो स्ट्रांगली दर्शा रहा है। और यहाँ पर देखेंगे तो वीनस सेवंथ और इलेवन, मतलब यहाँ पर सेवन और इलेवन भी आ रहे हैं, तो टेन भी आ रहा है और साथ में इलेवन भी आ रहा है। और इसके अलावा राहु को पकड़िए, राहु एट भाव में है, भाव चलित में है, और राशि चार्ट में वो मेष राशि में है, इसके ऊपर किसी का एस्पेक्ट नहीं आ रहा। तो ये राहु यहाँ देखेंगे प्लेनेटरी पोजीशन में मार्स के साइन में है और केतु के स्टार पर है। तो ये जो राहु है ये मार्स और केतु दोनों को रिप्रेजेंट कर रहा है। और आगे यदि केतु देखेंगे तो केतु वीनस और मार्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ पर केतु सेकंड जो कि बैंक बैलेंस का भाव है वहां पर उसकी प्लेसमेंट है। और इसके अलावा मार्स फिफ्थ भाव में है, नाइन्थ की ओनरशिप है उसके पास और फोर्थ भाव की ओनरशिप है उसके पास। और वीनस हम देख ही चुके हैं सेवन और इलेवन भावों का कस्पल सबलॉर्ड बना और टेंथ भाव में उसकी जो है प्लेसमेंट है। तो यहाँ पर हमें यदि ध्यान दें तो first five nine second six ten ये सारे भाव जो है और इलेवन एक्टिवेट है। अब हमें पकड़नी है अंतरा। वीनस क्योंकि सारे भाव नहीं दर्शा रहा, यहाँ पर ट्वेल्व भाव भी नहीं आ रहा, बाकी सब भाव आ रहे हैं, तो इसलिए इसका मतलब ये हुआ कि वीनस के अंतरे में ये job change नहीं होगी। नेक्स्ट पकड़ लीजिए सन। लेकिन जब मैंने ये एनालिसिस किया, ये रहा मेरे पास analysis, ruling planet at the time of judgement तीन मार्च 2020 को दोपहर दो बज के इकतीस मिनट छत्तीस सेकंड पर ये रूलिंग प्लेनेट थी। यहाँ पर यदि देखेंगे मैंने लिखा हुआ है at the time of judgement ruling planet lagna was Cancer and Saturn Mars Jupiter was placed in the seventh house and was aspect the lagna. यहाँ पर अब जो ये देखिए अंतरा, जो ये सूरज का अंतरा है, सूरज यहाँ पर रूलिंग प्लेनेट में हमें कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा। अब दूसरी बात, उस समय केतु जो था वो जुपिटर के साइन में था, धनु में। तो अब रूलिंग में सैटर्न, मार्स, जुपिटर, केतु ये भी आएंगे। अब क्योंकि सेट लगन जो था, रूलिंग लगन था, वो कैंसर था। जब कैंसर लगन मतलब क्या है, कैंसर लगन एक फास्ट जो है मूवेबल साइन है, तो इसका मतलब जो घटना है, जो भी हमारी सामने वाले ने पूछा हमसे, तो वो जल्दी घटना चाहिए। लेकिन क्योंकि रूलिंग में सैटर्न आ रहा था, सैटर्न मून का स्टार लॉर्ड भी बना और रूलिंग जो लगन था वहां पर वो सेवंथ भाव में उसकी, क्योंकि कैंसर लगन था तो सेवंथ भाव में उसकी प्लेसमेंट वो लगन को एस्पेक्ट कर रहा था। और सैटर्न जो है वो कारका प्लेनेट डले का है, वो हर काम में देरी दर्शाता है। तो यहां पर हमने क्या किया कि एक तो ये दिखाई दे रहा था कि सन हमारे पास रूलिंग में नहीं आ रहा, दूसरा ये चीज दिखाई दे रही थी कि जो भी घटना अब होने वाली है वो कुछ जो भी एक्सपेक्टेड टाइम होता है वो डिले के साथ होगा। ये लीजिए, यहां पर नेक्स्ट मून आया और मून हमने देख ही लिया कि लगन लॉर्ड जो था रूलिंग वो कैंसर था, तो मून तो आ ही रहा था। अब मून को पकड़ लीजिए, मून को पकड़ा, यहाँ पर मून राहु के स्टार पर है, सैटर्न के सब पर है, सैटर्न अपने ही स्टार पर है और स्ट्रांगली जो है वो हमें सिक्स और टेंथ, ये रहा सिक्स और ये रहा टेंथ भाव का कस्पल सब लॉर्ड बना। और राहु हम देख ही चुके हैं कि राहु मार्स के साइन में है और केतु के स्टार पर है, और केतु जो है वो वीनस के साइन में और मार्स के स्टार में है। तो यहां पर मून जो है सबसे पहले पकड़िए तो मून आपको सिक्स भाव में उसकी प्लेसमेंट है और ट्वेल्थ भाव की ओनरशिप उसके पास है। तो अभी आप राहु को देखेंगे क्योंकि वो राहु के स्टार, जो मून है वो राहु के स्टार में है, वो हम देख ही चुके हैं कि राहु एट में भी आ रहा है और मार्स जो है वो फिफ्थ में भी आ रहा है, और इसके अलावा जो वीनस है वो इलेवेंथ का भी बना और टेंथ भाव में उसकी प्लेसमेंट है। तो इसका मतलब ये हुआ कि 20 अगस्त 2020 से लेकर 25 नवंबर 2020 के बीच में जातक की जो जॉब है वो लग जानी चाहिए, मतलब उसकी जॉब बदल सकती है, वो पुरानी जॉब छोड़कर नई जॉब को इस समय वो पकड़ सकता है। ये बात बिल्कुल क्लियर हो चुकी है। अब हमें इस समय को थोड़ा सा और कम करना है, या तो यहीं पे हम जो मैं ये बात बताने वाला हूं आप लोगों को, ये उनके लिए है जो KP astrology में या कस्पल इंटरलिंक थ्योरी में जो दोस्त मेरे प्रैक्टिस करते हैं, कि जब आपने डीबीए पकड़ लिया अच्छी तरह, जो भी आपको हाउसेस चाहिए थे वो इस डीबीए ने सिग्निफाई कर दिया, तो या तो आप इस क्वेरी को यहीं पर ब्रेक लगा दीजिए और सामने वाले को बता दीजिए कि आपका जो क्वेरी थी change of job की, वो 20 अगस्त से लेकर 25 नवंबर 2020 के बीच में आपका हो जाएगा। लेकिन यदि इस समय को कुछ और कम करना है हमें, तो हमें अब सूर्य का जो गोचर होगा इस समय दौरान उसे पकड़ना पड़ेगा।
और यदि आप ध्यान दें 20 अगस्त 2020 से लेकर 25 नवंबर के बीच में, तो हमारे पास यहाँ पर मून जो होगा वो कैंसर साइन में भी जाएगा। और कैंसर साइन में जब वो जाएगा तो कैंसर साइन में कर्क राशि में तीन नक्षत्र पड़ते हैं, सवा दो नक्षत्र, एक गुरु का, शनि का और एक बुध का। और हमारे पास शनि दशा लॉर्ड है और जिसके वो राशि में जाएगा कर्क में, वो हमारे पास अंतरा लॉर्ड है। तो ये समय जो निकलता है, मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ, ये समय ये रहा 20 जुलाई से 2 अगस्त 2020 तक का ये समय होगा, जब सूर्य जो है कैंसर साइन में और शनि के नक्षत्र पर गोचर करेगा। अब क्योंकि शनि हमारे पास रूलिंग में आ रहा था और वहाँ पर वो एक इंडिकेट कर रहा था कि जो भी एक्सपेक्टेड टाइम होगा घटना होने का, इवेंट होने का, वो पहला समय छोड़ना पड़ेगा, नेक्स्ट हमें पकड़ना पड़ेगा। तो नेक्स्ट जो टाइम था वो ये था कि जब सूर्य विर्गो साइन में होगा और मून के नक्षत्र पर होगा, वो समय बनता है 24 सितंबर से लेकर 7 अक्टूबर 2020 के बीच में। और इसका मतलब यह हुआ कि घटना जो पहला समय है उसमें घट सकती है या जो दूसरा समय उसमें घट सकती है। लेकिन क्योंकि ये यदि क्वेरी होती कि शनि ना आता या वो फास्ट मूविंग था, तो हम क्या करते कि यहाँ पर जो पहला समय था कि मुझे नौकरी नहीं है या नौकरी ढूंढ रहा हूँ, तो हम उसे पकड़ सकते थे, क्योंकि शनि यहाँ पर सिक्स और टेंथ भावों का स्ट्रांगली सिग्निफिकेटर बना। लेकिन क्वेरी थी कि मैं जॉब में हूँ, उस जॉब को छोड़कर दूसरी जॉब पकड़ना चाहता हूँ। और दूसरा जो समय था कि सूर्य जो था वो कन्या में जाएगा, ठीक है, और कन्या में जाकर वो चंद्र के नक्षत्र पर गोचर करेगा, और वो समय था जैसे हमने कहा कि 24 सितंबर से लेकर 7 अक्टूबर 2020 तक। तो यहाँ पर यदि देखें तो मून जो है सिक्स में उसकी प्लेसमेंट है, ट्वेल्व भाव का वो यहाँ पर ओनरशिप है उसके पास। और सबसे बड़ी बात, मून जो है वो राहु के नक्षत्र पर है, और राहु देखिए आप एट भाव में है, और राहु मार्स और केतु को रिप्रेजेंट कर रहा है। मार्स यहाँ पर फिफ्थ भाव में है, नाइन्थ भाव की भी ओनरशिप है, केतु सेकंड भाव में है, और केतु रिप्रेजेंट कर रहा है वीनस को और मार्स को। और वीनस यदि हम देखें, वीनस टेंथ भाव में उसकी प्लेसमेंट है, इलेवेंथ भाव का वो कस्पल सब लॉर्ड बना। मतलब यहाँ पे हमारे पास सिक्स भी आ रहा है, टेन भी आ रहा है, इलेवन भी आ रहा है, और साथ में हमारे पास फिफ्थ, नाइन, एट एंड ट्वेल्व भाव भी एक्टिवेट होंगे जब सूर्य कन्या राशि और चंद्र के नक्षत्र पर होगा। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर यदि ध्यान दें आप, यहां पर रूलिंग प्लेनेट में जब जो रूलिंग प्लेनेट निकले थे, जो रूलिंग लगन था वो मरकरी के स्टार पर था और मून जो था वो मून के ही साइन में था। मतलब सूर्य जिस राशि और जिस नक्षत्र पर गोचर कर रहा था वो भी हमारे पास जो थे रूलिंग में आ रहे थे, और दूसरा वो जिसके स्टार पर था वो स्टार जो है मून, वो हमें जो सिक्स टेन एंड इलेवन साथ में वो फाइव नाइन एंड ट्वेल्व इन भावों को भी सिग्निफाई कर रहा था। तो सेकंड समय जो हमने हिट किया कि इस समय में जातक को जॉब जो है उसकी बदल सकती है, पुरानी जॉब छोड़कर वो नई जॉब जो है वो पकड़ पाएंगे। कुछ दिन पहले ज्यादातर जो लोग हैं, जो भी क्वेरी उनकी होती है वो पूछते हैं, और हम लोग, मेरी आदत है कि मैं कुछ भी क्वेरी जो भी होती है मैं रिटर्न में उसका जवाब देता हूँ, एनालिसिस करता हूँ जो भी है, क्योंकि मेरे पास वो सेव रह जाता है। तो कुछ दिन पहले नेटिव ने मुझे एक और नई क्वेरी के लिए मैसेज किया। जब मैसेज आया तो उनका मैंने तो वो पुरानी जो थी कन्वर्सेशन मैंने वो सारी जब देखी तो वहां पर मैंने देखा कि इनको तो एक क्वेरी थी, इन्होंने 2020 में पूछा हुआ, तो उसके बारे में इन्होंने बताया नहीं। तो उस समय उन्होंने बताया कि जो आपने समय प्रेडिक्ट किया था उस समय में उनकी जो है जॉब बदल गई थी। तो ये था आज का केस स्टडी, और आशा करता हूं आप दोस्त जो है इस केस स्टडी को अच्छी तरह समझोगे, खासकर जो KP astrology में दोस्त प्रैक्टिस करते हैं कि ऐसी क्वेरी आ जाए तो उसे हम किस प्रकार सोल्व करेंगे। तो ठीक है दोस्तों, जल्दी मिलते हैं एक और किसी क्वेरी को लेकर या किसी टॉपिक को लेकर। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।